studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। देखिए, जैसा कि आप सबको पता होगा, भारत ने काफी सारा इन्वेस्टमेंट किया था chabahar port के अंदर। अब chabahar port आपको पता है कि ये आपको ईरान के अंदर देखने को मिलेगा और ये पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट के काफी नजदीक है। ग्वादर पोर्ट में भी आपको पता है चाइना का काफी सारा इन्वेस्टमेंट हो रहा है as per CPEC, China Pakistan economic corridor. तो बेसिकली क्या है कि ये जो chabahar port था उससे हमारी कई सारी जो मुश्किलें हैं वो सॉल्व हो सकती थी। जैसे कि अगर हमें अफगानिस्तान तक जाना है तो पाकिस्तान हमें यहाँ पर अलाउ नहीं करेगा, ऑब्वियस सी बात है, तो हम इसके माध्यम से अफगानिस्तान जा सकते थे, यहाँ पर जो रेल रोड लिंक बनाया जा रहा था उसके माध्यम से। फिर इसका अलावा हमारी एक और कोशिश थी कि जो यूरोप है वहां पर हम अपनी चीजों को एक्सपोर्ट कर पाते इसके माध्यम से। लेकिन अब यहां पर बताया जा रहा है कि चीजें बदलने वाली हैं। भारत कहीं ना कहीं ये जो chabahar port है उसका प्रयोग ना करके, और उसका मैं कारण आपको बताऊंगा कि यहां पर एग्जैक्टली क्या हो रहा है। ईरान के ऊपर कुछ देश हैं वो आपस में लड़ाई कर रहे हैं, जिसकी वजह से ये जो पूरा प्रोजेक्ट है वो कहीं ना कहीं सक्सेसफुल नहीं हो पा रहा है। और इसी की वजह से भारत मदद लेने वाला है ग्रीस की। ग्रीस के अंदर यहां पर एक पोर्ट है जिसका नाम है पिरेयस पोर्ट। ये अगर आप देखोगे जो खबर आई है कि India considering use of Piraeus port to expand European export, तो एक तरह से जो हमारा गेटवे टू यूरोप है वो इसके माध्यम से हो सकता है रादर देन जो chabahar port की हम बात कर रहे हैं। तो इसको हम डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली है क्या, भारत और ग्रीस को लेकर चीजें देखेंगे, यूरोपियन एक्सपोर्ट को लेकर चीजें देखेंगे, और आपने सुना होगा आई टू you to के बारे में, उसका क्या इंपॉर्टेंट रोल रहा है, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जितने भी लोग UPSC प्रीलिम से लेकर Interview तक की पूरी तैयारी करना चाहते हैं तो 23 अगस्त से हमारे तीन लाइव Batch स्टार्ट हो रहे हैं, प्योर इंग्लिश, प्योर हिंदी या फिर इंग्लिश बैच, कोई भी आपको लेना हो just use the code Ankit live हमारे वेबसाइट ऐप पर जाकर, कमेंट सेक्शन में भी इसका लिंक है, वहां पर जाइए, यूज करिए कोड ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले और इसमें आपको सब कुछ मिलेगा, कुछ भी आपको और लेना नहीं पड़ेगा। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए, एक तो मैं आपको चीज बता दूं कि हो सकता है नरेंद्र मोदी, मतलब मोस्ट प्रॉब्ली यहां पर, अ, चीजें हो गई हैं, क्लियर हो गया है कि नरेंद्र मोदी इस मंथ के एंड में, मतलब कि जो फोर्थ वीक है उसमें वो ग्रीस जाने वाले हैं और वहां पर बताया जा रहा है कि कई सारे जो पॉसिबिलिटीज हैं उसको देखा जाएगा। लेकिन यहां पर जो सबसे बड़ा चीज देखने वाला होगा कि क्या भारत और ग्रीस में पिरेयस पोर्ट को लेकर कोई समझौता होता है, जो बंदरगाह है क्या उसको लेकर कोई समझौता होता है। अगर ऐसा होता है तो भारत के लिए एक बड़ी बात हो सकती है। मैं आपको पहले लोकेशन बताता हूं। पिरेयस पोर्ट अगर आप देखोगे, ये अगर आप देख सकते हैं, ये टर्की आपको पता है, ये एशिया के अंदर आता है। फिर जो कुछ हिस्सा है टर्की का, ये आपको पता है इस्तांबुल वाला इधर, ये आपका टर्की वाला हिस्सा है। फिर ये यूरोप स्टार्ट हो जाता है और यूरोप में आपको पता है यहाँ पर जो पहला देश इधर मेडिटेरेनियन सी में देखने को मिलता है वो है आपका ग्रीस। ये जैसा कि आप ग्रीस देख सकते हो, और ग्रीस की कैपिटल क्या है वो है एथेंस, और एथेंस में ही, जो ग्रीस की कैपिटल है ना एथेंस, वहीं पर ही ये एयरपोर्ट है, सॉरी पोर्ट है, बंदरगाह है, जिसका नाम है पोर्ट ऑफ पेरियस, ठीक है। It is the chief sea port of Athens located in Piraeus, मतलब एथेंस के अंदर ही एक जगह है पेरियस, वहीं पर से इसका पोर्ट का नाम पड़ा है। और ये western coast of Aegean Sea में आपको देखने को मिलेगा। ये बेसिकली आपको पता है ये एजियन सी है और ये जो पूरा एरिया आपको पता है ये मेडिटेरेनियन सी कहते हैं इसको। तो एजियन सी के वेस्टर्न साइड में आप देख सकते हो यहां पर ये पोर्ट देखने को मिलता है। लेकिन सबसे खास बात तो इसमें यह है कि ये जो पोर्ट आपको पता है इसका मेजॉरिटी स्टेक होल्डर कौन है, it is none other than China. जी हाँ, चाइनीज स्टेट ओन्ड कंपनी है, शिपिंग कंपनी है जिसका नाम है कॉस्को, उसके द्वारा इसको ओन किया जाता है। अब देखिए इसका मैं आपको इसके बारे में भी बताऊंगा कि आखिरकार ये पोर्ट चाइना कैसे ले लिया। आपको पता ही है किस तरह से चाइना अपना विस्तार कर ही रहा है पूरे दुनिया भर के अंदर, तो चाइना के पास ये कैसे आया वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले इसका सिग्निफिकेंस देख लेते हैं। देखो यहां पर अगर ऐसा हो जाता है तो जो gateway for its export to Europe की हम बात करते हैं वो आपका chabahar port ना रहकर, मतलब आपको पता है कि हम पहले कोशिश ये कर रहे थे, ये chabahar port हो गया यहां ईरान में, ठीक है, कोशिश यही था कि यहां से होते हुए आपका जो यूरोप का रास्ता है वो हमारा खुल जाएगा, ठीक है, इससे हम आसानी से यूरोप चीजों को एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ये हमारा प्लानिंग था, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम क्या आ रहा है, अब आप ईरान के ऊपर देखो, ये जो दो देश हैं अजरबैजान और अर्मेनिया, आपको पता होगा यहां पर अर्मेनिया और अजरबैजान, ये जो दोनों देश हैं वो आपस में यहां पर भिड़ गए हैं और दोनों की वजह से यहां पर जो इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ कॉरिडोर और जो पूरा कॉरिडोर की बात हो रही थी वो सक्सेसफुल नहीं हो पा रहा है। और यही कारण है कि जिसकी वजह से भारत अब दूसरा रास्ता तलाश रहा है। तो दूसरा रास्ता यहां पर यही हो सकता है कि यहां पर रेड सी होते हुए मेडिटेरेनियन सी के अंदर जो ग्रीस है, यहां पर पेरियस पोर्ट जो मैंने आपको बताया वहां से इसकी शुरुआत हो सकती है और वहां से हम चीजों को बाकी यूरोप के देशों में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो यही सबसे इंपॉर्टेंट है यहां पर आपको समझना कि आखिरकार इससे क्या चीजें बदलने वाली हैं पूरे जियोपॉलिटिक्स के अंदर। फिर इसके अलावा यहां पर एक और चीज हमें समझना है कि अगर ऐसा होता है तो इसके अंदर आई टू यू टू का भी बड़ा रोल है। आई टू यू टू आपको पता होगा, ये बेसिकली आप कह सकते हैं कि जो इंडिया है, इजराइल है, यू टू हो गया बेसिकली यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और यूएसए, ये चार देश मिलकर I two U two partnership किए थे। ये वेस्ट क्वाड की तरह देखा जा रहा है और इसके अंदर बेसिकली ये बोला जा रहा था कि भारत यूरोप के कई सारे देशों के साथ अच्छा कोऑपरेशन कर पाएगा क्योंकि इनका संबंध यूरोप के साथ काफी अच्छा है, तो जिसकी वजह से आप कह सकते हो कि एनर्जी में, food security, health space, transportation, इन सब में भारत को एक तरह प्रकार से मौका मिलेगा। तो यहां पर देखो दो चीजें हैं, एक तो भारत इस्तेमाल कर सकता है इजराइल का हाइफा पोर्ट। हाइफा आपको पता है ये अडानी के द्वारा ओन किया जा रहा है, या तो हम ये वाला पोर्ट इस्तेमाल कर ले। फिर इसके साथ साथ यहां पर जो ग्रीस के अंदर मैंने आपको बताया पेरियस पोर्ट, वो हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और फिर यहां से थ्रू जो है हम यूरोप अपनी चीजों को एक्सपोर्ट कर पाएंगे। अब जहां तक भारत और यूरोप का सवाल है, देखिए पिछले दशक में अगर आप देखोगे तो भारत ने अपनी पार्टनरशिप ग्रीस के साथ काफी अच्छे से एक्सपैंड करने की कोशिश की है। मतलब कि एक तो इंडियन ओशन रीजन में हमें समझना है कि यहां पर अगर हमें कनेक्टिविटी चाहिए अच्छा, तो यूरोप के अंदर अगर हमारे पास पोर्ट होंगे जिनके साथ संबंध अच्छा होगा तो हम उसका अच्छे से बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल कर पाएंगे। और भारत का इकोनॉमिक सिक्योरिटी कहीं ना कहीं इसी चीज से लिंक है कि हम कितना पार्टनरशिप कर सकते हैं अलग-अलग देशों के साथ। पिछले साल अगर मैं आपको बताऊं तो भारत और यूरोप के बीच में 130 बिलियन डॉलर का गुड्स का ट्रेड हुआ था। सोच के देखिए, ये काफी हिस्टोरिक हाई बताया जा रहा था, सबसे ज्यादा भारत और यूरोप के इतिहास में ये इतना ट्रेड आपको देखने को मिलेगा। और जो ग्रोथ है कहीं ना कहीं यहां पर भारत और अरब मेडिटेरेनियन जो रूट है वो हम कहीं ना कहीं साथ में कर सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि अगर मान लो ऐसा अगर होता है कि यूरोप को हम ज्यादा एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो अरबियन देश और मेडिटेरेनियन सी ये दोनों के साथ हमारी पार्टनरशिप अच्छी होनी चाहिए। तो यहां पर क्या है कि अरब देशों में अगर हम देखें, यहां पर एक तो इसराइल के अंदर हाइफा पोर्ट हो गया, फिर उसके साथ मेडिटेरेनियन सी में ये जो मैंने आपको बताया एथेंस वाला पोर्ट है। तो इस तरह से पार्टनरशिप भारत करने की कोशिश कर रहा है कहीं ना कहीं, और एक प्रकार से आर्क बनेगा। आप देखिए, मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं। यहां से अगर आप देखोगे भारत, ये जो पोर्ट है कहीं ना कहीं इस तरह से आर्क, और इसी की वजह से ये जो आर्क बन रहा है इसको आर्क ऑफ कमर्शियल कनेक्टिविटी बताया जा रहा है। आर्क ऑफ कमर्शियल कनेक्टिविटी मतलब कि यहां से जो भी गुड्स है वो भारत इस रूट के माध्यम से ट्रांसफर कर सकता है। ठीक है, अब भारत की तरफ से अगर आप देखोगे तो ये कनेक्टिविटी एक बहुत बड़ा शिफ्ट ला सकती है। मैंने आपको बताया, एक तो ईरान का जो हम सहारा ले रहे थे, काफी बार बार वहां से मदद लेने की कोशिश कर रहे थे, वो ना लेकर अब हमारा पूरा फोकस जो है कहीं ना कहीं इसकी तरफ जा सकता है। मीनवाइल आप ये भी कह सकते हो कि क्या भारत को ये पोर्ट का इस्तेमाल करना भी चाहिए, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया, ये पोर्ट का मेजॉरिटी स्टेक ये चाइना के पास है। चाइना की जो कंपनी है कॉस्को, मैं आपको बता दूं, इस पोर्ट का 67% स्टेक अपने पास रखती है। अब आप में से कई लोग सोच रहे होंगे कि ये पोर्ट चाइना के पास कैसे आ गया। मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड में ले जाना चाहता हूं। 2003 में क्या हुआ था कि इस पोर्ट का आईपीओ लाया गया था। आईपीओ आपको पता है ना, जो सरकारी कंपनीज वगैरह होती हैं कई बार, आ, मतलब कोई भी प्राइवेट कंपनी, सरकारी कोई भी, वो मार्केट में आ सकती है। तो जैसे भारत के अंदर अगर मैं आपको बताऊं, एलआईसी, एलआईसी का 100% हिस्सा किसके पास था? भारत सरकार के पास। फिर एलआईसी का आईपीओ आ गया, मतलब कि उसका कुछ शेयर बेच दिया गया, इन्वेस्टर्स को बेच दिया गया। उसी प्रकार से ग्रीस ने क्या किया, 2003 में आईपीओ लेकर आए और इसका लगभग 25% बाकियों को बेच दिया और 75% अपने पास रख लिया। फिर क्या होता है, 2009 में ग्रीक क्राइसिस आता है, आपको पता होगा, डेट क्राइसिस, मतलब बहुत ज्यादा कर्ज हो गया था ग्रीस सरकार के ऊपर और वो लोग उस कर्ज को शायद नहीं चुका पा रहे थे। और इसको देखते हुए यहां पर गवर्नमेंट ने प्लान किया privatisation of state owned asset, मतलब ग्रीस के जो सरकारी कंपनीज हैं उसको बेचना स्टार्ट किया। और मैं आपको बता दूं 50 बिलियन यूरोस की वर्थ बताई जा रही थी जो वो बेचना चाहते थे, और उसमें से जो एक एसेट था वो था यही पेरियस पोर्ट। तो ये जो ये जो चीज था ना, इसको फर्दर बेचना स्टार्ट किया गया। और मैं आपको बता दूं 2009 में जो पेरियस पोर्ट का डॉक 2 और डॉक 3 है वो कॉस्को ने खरीद लिया 35 साल के लीज पर, और इस 35 साल में हर साल 100 मिलियन यूरोज ग्रीस सरकार को देगा। ये जो कॉस्को कंपनी है चाइना की वो 100 मिलियन डॉलर्स देगी। और 2014 में आप देख सकते हो ग्रीक गवर्नमेंट ने अपना मेजॉरिटी स्टेक बेच दिया और मेजॉरिटी स्टेक बेचने की वजह से 2016 आते आते 51% हिस्सा ये चला गया कॉस्को कंपनी के पास, मतलब मेजॉरिटी इनके पास आ गई 2016 में। और आगे चलकर 2021 में और 16% यहां पर कॉस्को ने खरीद लिया। तो एक प्रकार से आज के डेट में 67% आप सोच के देखिए ये हिस्सा चाइना के पास है। तो क्वेश्चन ये भी है कि क्या, क्या भारत सरकार को ऐसे पोर्ट के साथ संबंध बनाना चाहिए? ऑल्दो आप कह सकते हो क्योंकि ये ग्रीस के अंदर है तो भारत बना सकता है, लेकिन काफी लोग ऑब्जेक्ट भी कर सकते हैं। अब वो देखना होगा, फाइनल निर्णय यहाँ पर पीएम मोदी का होगा। और पीएम मोदी मैं आपको बता दूं, आपको पता है ना कि ट्वेंटी सेकेंड से ट्वेंटी फोर्थ ब्रिक्स समिट के लिए साउथ अफ्रीका जा रहे हैं। तो ब्रिक्स समिट जो खत्म होगा जोहान्सबर्ग में, उसके बाद ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त को पीएम मोदी ऑफिशियल विजिट पर जाएंगे ग्रीस में और वहां पर उधर ग्रीस के प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात करेंगे, कई सारी चीजें होंगी। और मैं आपको यह भी चीज बता दूं, 40 साल में पहली बार कोई भारत का प्रधानमंत्री ग्रीस जाएगा और इसी की वजह से वहां पर जो अपना रिलेशनशिप है उसको अपग्रेड करके कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप का रिलेशन रखा जाएगा। और देखते हैं इस पूरे ट्रिप के अंदर क्या होता है। बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से आपको काफी कुछ जानने को मिला होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन क्या बता सकते हैं, which sea forms the coast line to the west of Greece. Greece के वेस्टर्न साइड में कौन सा यहां पर आपको कोस्ट लाइन देखने को मिलता है, कौन सा सी देखने को मिलता है, ये आपको बताना है। और इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. कोई भी आपको बैच लेना हो, एंड आई होप की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।